नमस्कार।
नमस्कार दर्शकों, डीडी बिहार के morning live show Bihar Bihan में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की सुबह आपके साथ आपकी होस्ट मैं हूं मुस्कान।
A pleasant morning to all. एक प्यारी सी सुबह लिए मैं हूं आपके साथ आपकी होस्ट अनामिका। कार्यक्रम की शुरुआत मैं इन पंक्तियों के साथ करना चाहूँगी। सेवा से बड़ा न कर्म कोई, सेवा से बड़ा न धर्म कोई, सेवा से बड़ा न भाव कोई, सेवा से बड़ा न राह कोई। सेवा ही एक ऐसी पूजा है, न सुख कोई ऐसा दूजा है। सच कहते हैं, मानव सेवा ईश्वर की सेवा है। पर कई बार हम जीवन में सब कुछ छोड़कर कामयाबी के पीछे, सक्सेस के पीछे भागने लगते हैं। हम अपने अलावा, अपनी बेहतरी के अलावा न कुछ और सोच पाते हैं, न कुछ और देख पाते हैं। पर देखा जाए तो मानव सेवा का जो भाव है वही सबसे सच्चा भाव है और जन सेवा सबसे बड़ी सेवा है, क्योंकि खुद के लिए तो सब जीते हैं, जो दूसरों के लिए जिए, जो दूसरों के काम आए, वही सच्चे मायनों में सफल है, वही सच्चे मायनों में सुखी है।
बिल्कुल अनामिका, ये चीज़ आपने बिल्कुल सही कही कि जो दूसरों के लिए जीता है सच्चे मायने में वही सफल है और सेवा भाव का रूप हम सभी के अंदर होना चाहिए। और एक लाइन बहुत फेमस है कि when you do good for others good comes back to you.
Exactly.
जब हम दूसरों के लिए अच्छा करते हैं तो हमारे साथ भी अच्छा होता है। और साथ ही दर्शकों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हर रोज़ हमें एक नई एक नई संभावनाओं के साथ एक नई शुरुआत, एक नई उम्मीद का मौका देता है ताकि हम अपनी गलतियों को सुधार सकें और एक नई चीज़ की एक नई शुरुआत कर सकें। और दर्शकों, जब दिन की शुरुआत एक अच्छी सोच, एक अच्छे विचार के साथ करते हैं ना, तो सब कुछ हमारे साथ अच्छा होता है और दिन भी हमारा काफ़ी अच्छा जाता है। तो आइए दर्शकों, आज के दिन की और आज के कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं अनमोल वचन के साथ।
प्रसन्नता ही एकमात्र ऐसा इत्र है जिसे आप दूसरों पर छिड़कते हैं तो कुछ बूंदें आप पर भी पड़ती हैं। महात्मा गांधी।
आपको बता दें कि आज स्टूडियो में हमारे साथ है Dr. Sanjay Kumar. ये एडिशनल प्रोफेसर है department of gastro surgeon IGIMS Patna में। Sir, very warm welcome.
Sir, बहुत बहुत स्वागत है बिहार बिहान में।
स्वागत है आपका। सर, हम सभी जानते हैं कि हम लोग हर साल 28 जुलाई को वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे मनाते हैं। मैं आपसे जानना चाहूँगी कि इस दिन को मनाने का उद्देश्य क्या है और साथ ही हर साल का थीम अलग होता है, इस साल का थीम क्या है, इस बारे में विस्तार से कुछ बताना चाहेंगे?
ये वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे जिन डॉक्टर ने <clears throat> जो हेपेटाइटिस बी की खोज की, डॉक्टर ब्लूमबर्ग थे अमेरिका के, 1960 में उन्होंने खोज किया।
हम्म।
बाद में फैसला किया गया कि पब्लिक में अवेयरनेस बढ़ाने के लिए इस बीमारी की संख्या इतनी ज़्यादा हो गई है, तब 2008 से इसकी वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे मनाने की शुरुआत की गई।
हम्म। अच्छा।
और प्रत्येक वर्ष इसका एक थीम रहता है। जैसे इस साल का थीम है इट्स टाइम टू एक्ट, यह कार्रवाई का समय है, सोचने का समय है, करना है।
तो इस साल पूरे विश्व में देखा जाए अभी 30 करोड़ संख्या लगभग हेपेटाइटिस बी और सी मरीजों की है।
हम्म।
यदि हम इंडिया की डाटा लें तो तीन करोड़ मरीज अभी इंडिया में हेपेटाइटिस बी और सी के हैं और बिहार का देखा जाए तो लगभग पैंतीस, तीस से पैंतीस लाख मरीज हैं। इसीलिए पब्लिक में जागरूकता फैलाने के लिए 28 जुलाई को डॉक्टर के जन्मदिन पे मनाने का संकल्प लिया गया है।
जी सर, हेपेटाइटिस बहुत गंभीर बीमारी मानी जाती है और हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि हेपेटाइटिस कितने प्रकार का होता है और क्या सारे का वे ऑफ ट्रीटमेंट एक ही तरह का होता है?
जी।
विस्तार से बताएँ इस बारे में।
हेपेटाइटिस देखा जाए तो प्रमुख दो कारण हैं, एक इन्फेक्शन के द्वारा होता है, एक नॉन इन्फेक्शन मानते हैं, non infectious causes of hepatitis. Infection के द्वारा जो है वायरल हेपेटाइटिस है, जो hepatitis A, B, C, D, E पांच तरह के वायरस जो है इम्पोर्टेंट है, प्रमुख हैं। नॉन इन्फेक्शियस कॉजेज में अल्कोहल, जो ज़्यादा शराब का सेवन करते हैं उनमें अल्कोहलिक हेपेटाइटिस हो जाता है। आजकल फास्ट फूड का सेवन लोग ज़्यादा कर रहे हैं, उसके चलते फैटी लीवर की समस्या है, उसको फैटी हेपेटाइटिस बोलते हैं, नॉन अल्कोहलिक फैटी हेपेटाइटिस बोलते हैं। दूसरा है कि ड्रग इंड्यूस हेपेटाइटिस, बिना डॉक्टर से सलाह लिए जोड़ों में दर्द हो गया, अपने से दवा ले रहे हैं, उसके लिए ड्रग इंड्यूस हेपेटाइटिस उनको हो जाता है। एक हेपेटाइटिस ऐसा है जिसको ऑटो इम्यून हेपेटाइटिस बोलते हैं। ऑटो इम्यून हेपेटाइटिस मतलब अपने शरीर के अंदर में एंटीबॉडी बन गया उस लीवर के अगेंस्ट में, तो उसको ऑटो इम्यून हेपेटाइटिस हो गया। अब यही पहले तो कारण पता करना पड़ता है कि हेपेटाइटिस है तो कौन सी तरह का है, और जिस तरह का है फिर उस लाइन पे उसका ट्रीटमेंट करना पड़ता है।
जी सर, हम अपनी चर्चा को आगे भी जारी रखेंगे। दर्शकों, कई बार ऐसा होता है समय के अभाव की वजह से हम खुद पर ध्यान नहीं दे पाते, अपने स्वास्थ्य को नज़रअंदाज करने लगते हैं। ये हमें नहीं करना है, हमें डॉक्टर के पास जाना चाहिए, हमें एक्सपर्ट की सलाह लेनी चाहिए और उन्होंने जो भी कुछ बताया है हमें उनका ध्यान रखना चाहिए। क्यों मुस्कान?
बिल्कुल।
मुस्कान, अगर हम छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखें, अगर हम अपने लाइफस्टाइल में चेंजेस लाएं, अपने ईटिंग हैबिट्स को सुधारें, तो हम हेपेटाइटिस जैसी गंभीर बीमारी से बच सकते हैं।
बिल्कुल।
बस ज़रूरत है तो अपने स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहने की और जागरूक रहने की।
बिल्कुल।
क्यों?
बिल्कुल। और साथ ही सर, हम लोग हेपेटाइटिस पे बातचीत कर रहे थे और जैसा कि हम जानते हैं बिहार में एक आईजीएमएस ही ऐसा हॉस्पिटल है जहाँ पे लिवर ट्रांसप्लांट किया जाता है।
सुबह।
और साथ ही सोटो के बारे में भी हम जानना चाहेंगे कि क्या कुछ प्रक्रिया है, किस तरीके से किया जाता है और किस तरीके से जो भी लोग करवाना चाहते हैं लिवर ट्रांसप्लांट या फिर ऑर्गन डोनेट करना चाहते हैं, तो इसके लिए क्या कुछ प्रक्रिया है, विस्तार से इस बारे में हमें बताएं।
हाँ, सोटो का मतलब हुआ state organ and tissue transplant organisation. तो पहले किसी व्यक्ति को यदि ट्रांसप्लांट करने की उसकी डोनेट करने का है तो सोटो के द्वारा एक फॉर्म जारी किया जाता है है ऑनलाइन भी है, ऑफलाइन भी है।
हम्म।
उसको प्लेज बोलते हैं, प्लेज फॉर ऑर्गन डोनेशन। वो फॉर्म भर के वो रख सकते हैं। उसके बाद जब उनकी मृत्यु हो जाती है आफ्टर डेथ, तो उनके घर टीम जाएगी, टीम जाके उनका ऑर्गन जो लेना है वो ले लिया जाता है। या कोई रोड एक्सीडेंट हुआ उनमें उनकी मृत्यु हो जाती है, यदि वो प्लेस किए हुए हैं तो टीम जाएगी, उनका ऑर्गन रिट्रीव करेगी, जैसे किडनी, लीवर, कॉर्निया जो भी होगा लिया जा सकता है।
हम्म।
और जैसे सोटो है, यदि किसी व्यक्ति को ट्रांसप्लांट का सुनिश्चित कर दिया गया, अब इनका लीवर ख़राब हो चुका है या किडनी ख़राब हो चुकी है, इनको ट्रांसप्लांट की ज़रूरत है, वो व्यक्ति सोटो में के मिलेंगे, सोटो में जाके उसकी लिस्टिंग होती है, ऑर्गन लिस्टिंग बोलेंगे।
हम्म। ओके।
ऑर्गन लिस्टिंग होता है फॉर डिसीज डोनर के लिए, लाइव के लिए कोई लिस्टिंग नहीं होती है।
हम्म।
जो सपोज कीजिए आज लीवर ख़राब हो गया, उनको लीवर ट्रांसप्लांट की ज़रूरत है, ऑर्गन नहीं है, तो वहाँ यदि किसी व्यक्ति का डिसीज डोनर होता है, डेड में ब्रेन डेड होता है, उनका लीवर लेना है, तो उस पर प्रायोरिटी देखा जाता है जब पहले किसका है, उसी के द्वारा डिसाइड करा सोटो कि नहीं तो ऐसे होगा कि आज है किनको दें, ऑर्गन मिला तो किनको दें, उसमें सौ आदमी है, तो जिनको प्रायोरिटी लिस्ट में पहले है उनको देखा जाता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
फिर उसमें मिलाएंगे ब्लड ग्रुप क्या है, फिटनेस किनका मिलता है, ऐसा है। यदि कोई ऑर्गन मिला पटना में और यहाँ पे यूज़ होना नहीं है, रेसिपिएंट नहीं है वैसा, तब उसको हम लोग रीजनल इंस्टीट्यूट जो कलकत्ता में है रोटो, उसको इन्फॉर्म करते हैं। वहाँ में जो लिस्टेड है उनको देंगे। वहाँ नहीं मिला तो फिर नोटो है नई दिल्ली में, फिर वहाँ खबर करते हैं, तो वो ऑर्गन उसका यूज़ किया जाता है। जैसे हम लोगों ने आई जी एम एस में पेशेंट किया था, तो किडनी तो हम लोग के यहाँ ट्रांसप्लांट कर लिया, लीवर कर लिया था, हार्ट का चला गया दिल्ली, कलकत्ता, वहाँ ट्रांसप्लांट हुआ, और आपका एक किडनी चला गया तो दिल्ली, वहाँ जाके ट्रांसप्लांट किया गया।
हम्म। सर, ये ट्रांसप्लांट के बारे में हम लोग बातचीत कर रहे हैं। If I talk about the expenses, तो इसका खर्च क्या कुछ आता है ट्रांसप्लांट में, या फिर जो भी ऑर्गन डोनेट करना चाहते हैं या जो लेना चाहते हैं तो?
तो जैसे अलग-अलग ऑर्गन के लिए ट्रांसप्लांट का रेट अलग-अलग है, कॉस्ट मतलब कॉस्टली है।
ओके।
जैसे सबसे कम कॉर्निया ट्रांसप्लांट है, ज़्यादा खर्च नहीं है।
हम्म।
कोई भी व्यक्ति नॉर्मल मृत्यु होने के छः घंटे के अंदर भी अपना कॉर्निया डोनेट कर सकता है, उसमें बहुत खर्च कम खर्च आता है। बिहार सरकार से और केंद्र सरकार से भी ट्रांसप्लांट के लिए पैसे राशि उपलब्ध है। यदि किडनी ट्रांसप्लांट किसी को आई जी एम एस में यदि किया जाएगा तो पाँच लाख रुपया बिहार सरकार से मदद मिलता है।
जी।
हम्म।
यदि लीवर ट्रांसप्लांट के मरीज के लिए उसके लिए बिहार सरकार से दस लाख रुपये मिलते हैं, और पूरे खर्च देखा जाए तो लगभग बारह तेरह लाख रुपए हैं। मतलब दस लाख रुपए सरकार दे दी, दो तीन लाख रुपए ही मरीज को अपना खर्च करना पड़ेगा।
जी। सर, अ, हम आज वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे मना रहे हैं।
जी जी।
जाते जाते हम चाहेंगे आप हमारे दर्शकों को कुछ मैसेज दें, क्या कहना चाहेंगे आज?
तो मैं यही कहना चाहूँगा कि बचाव ही ज़रूरी है, इलाज के लिए नहीं जाएं, बचाव जो कर लेंगे तो बीमारी होगा ही नहीं, आपको इलाज में खर्च कम होगा।
बिल्कुल। बिल्कुल।
तो precaution is better than cure आम पब्लिक के लिए है।
Precaution is better than cure. बिल्कुल।
तो इसके जैसे हेपेटाइटिस पे मैं बात करूं तो मैं पहले भी बता चुका हूं कौन-कौन सा है, जैसे अल्कोहल है, फास्ट फ़ूड है।
हम्म।
दूसरा है कि इन्फेक्शन कॉजेज में वायरल हेपेटाइटिस के दो मोड होते हैं, एक वाटर बॉर्न है, एक ब्लड बॉर्न है। तो वाटर बॉर्न को हेपेटाइटिस ए और ई वाटर बॉर्न डिजीज है, तो इसको कैसे रोक सकते हैं? साफ पानी पिएं, कहीं जो खाना यूज़ कर रहे हैं उसको कहीं इधर उधर से स्ट्रीट साइड नहीं खाएं।
हम्म।
और वाटर ब्लड बॉर्न डिजीज जैसे हेपेटाइटिस बी और सी जो ज़्यादा ड्रेडेड है इंडिया में, उसी से ज़्यादा डेथ होते हैं, ए और ई से ज़्यादा डेथ नहीं है। तो ब्लड बॉर्न डिजीज़ कैसे रोक सकते हैं? उसका रोकने का तरीका है एक, ये कहीं भी आपका नीडल शेयर नहीं करें, ये इन्फेक्टेड पर्सन से ब्लड का जब कंटेक्ट आएगा तभी होगा,
हम्म।
जी।
पहला चीज़ है। दूसरा चीज़ है आपका कहीं सेविंग जो करते हैं, जैसे सैलून में चले गए, पता नहीं है, सेम रेजर को यूज़ कर रहा है, उसमें फिर संभावना होती है इन्फेक्शन होने की।
जी।
जब से लोग डिस्पोजेबल यूज़ करेंगे तो उसमें नहीं होगा। तीसरा चीज़ है अनप्रोटेक्टेड सेक्स, सेक्सुअल कंटेक्ट से होता है।
हम्म।
चौथा चीज़ है मदर से, मदर से बच्चे में हो जाता है, तो मदर से बच्चे में होता है, इसीलिए मैंडेटरी बना दिया गया है एंटीनेटल केयर में जो प्रेग्नेंट लेडी है उनका हेपेटाइटिस बी या सी का जांच को अनिवार्य कर दिया गया है।
जी।
तो जिस लेडी को जो पहले नहीं होता था तो उनको यदि हेपेटाइटिस बी सी है तो उनके बच्चे में चला जाएगा। जितना अर्ली में यदि इन्फेंट में चला गया तो उसमें 50 परसेंट केसेस में उनको क्रॉनिक लिवर डिजीज़ होने की संभावना है।
जी।
और यदि किसी एडल्ट को होता है तो ओनली टेन परसेंट उनको क्रॉनिक लिवर डिजीज़ होने की संभावना है।
जी।
तो सोचिए कितना डिफरेंस है।
बिल्कुल।
सर, आपने बहुत अच्छी जानकारी और आज के दिन बहुत अहम जानकारी हमारे दर्शकों से हमसे साझा की। जैसे कि सर ने अभी बताया कि prevention is better than cure. अगर हम अपना ध्यान रखेंगे, अपने खान पान का ध्यान रखेंगे, अपने लाइफस्टाइल में मॉडिफाई मॉडिफिकेशन लेकर आएंगे तो हम एक स्वस्थ जीवन जी सकते हैं और हेपेटाइटिस जैसी गंभीर बीमारी से बच सकते हैं।